सब्सक्राइब नोग है ये नहीं हो रहा है और कुछ लोग comment करते हैं कि नहीं मिल रहा है तो भाई लोन लेने का proper एक तरीका होता है एक system होता है लोन लेने का उस तरीके से अगर आप लोन लोगे तभी आपको लोन मिलेगा otherwise आपका लोन एक बाई reject हो गया न तो फिर दुबारा आपको 3-4 महिना मौका नहीं मिलेगा उस application से लोन के लिए apply करने के लिए ठीक है तो यह जो application मैं आपको बता रहा हूँ बहुत ही सही तरीके से apply करना इसमें ठीक है मैं आपको बताऊंगा कैसे apply करना है तभी लोन लेना और कोई भी लोन application अगर आपको लोन देने से पहले आपसे एक गुरुप है processing fees या फिर security money के नाम पे तो बिल्कुल मत देना ठीक है तो चलिए दोस्तो फटाफट से आप मैं इस loan application का आपको रेविव करके दिखा देता हूँ तो चलिए दोस्तो वीडियो शुरू करते हैं आज के इस वीडियो में मैं इसी application का रेविव करने वाला हूँ ठीक है काफी बढ़िया लोन application है minimum loan आपको यह 1000 देगा maximum 60 रुपय तक का लोन देगा ठीक है repayment period minimum 90 days maximum 180 days तक का बनाएगा 180 days तक का ठीक है annual percentage interest rate minimum 12% maximum 36% per annum का disworth हो जाएगा पांच मैंट के अंदर अंदर loan आपके bank account में अगर आपका loan अप्रूब होता है तो NVFC registered application है RVI के थूँ तो सारे बड़े cities में loan देती ही होगी तो 50,000 महीने का डाल देंगे उनका income अगर 10-15,000 महीने का है तो वो 1,000,000 डाल देंगे तो भाई ऐसा कभी भी मत करना 50,000, 60,000, 70,000, 80,000, 1,000,000 ऐसे कुछ भी अपने मन से मत डाला करो जितना आपका income है उतना ही डालो 10,000 income है तो 10,000 डालो ठीक है क्यूकि आपके pencard से पता लगा लेगा कोई भी loan application या फिर आपके bank statement से pencard से तो नहीं पता लगा पाएंगे उतना वो आपका loan का पता लगा सकते हैं कि time-to-time loan भरे हैं कि नहीं भरे हैं लेकिन आपके bank statement से वो पता लगा लेगे कि आपका income कितना है और pen card से यह पता लगा लेंगे कि अगर आपने 1,000,000 डाला है अपना income मंथली और आपका income 10,000,000 ही तो pen card से यह पता लगा लेंगे आपका अगर कोई loan bounce हुआ होगा कोई भी loan का EMI bounce हुआ होगा तो यह जरूर पता लगा लेंगे कि एक लाग रुपय महिना पा रहा है ये जिसका यह माई 2000-4000 मंथली मैक्सिमम आता होगा तो एक लाक इंकम है 10-15 जार का लोन निभर पा रहा है तो इसका इंकम कैसे हो सकता है एक लाक रुप है तो सबसे पहले गाईज मैं आपको बता दू जिस भी अप्लिकेशन से आप लोन लो उसमें सब कुस सही स जिस मोबाइल नंबर से आपका बैंक एकांट लिंक हो और उसका ट्रांजेक्शन अच्छा खासा हो तब ही आपको लोन मिलेगा ठीक है तो यहाँ पे ज्यादा दिक्कत वाली बात नहीं है पांच मैट के अंदर आपको लोन मिल जाएगा यहाँ पे देख लीजे गाईज इन्होंने यही बात बोलाए कि minimum 10,000 loan maximum 60,000 repayment period minimum 90 दिन और maximum 60 दिन APR annual percentage interest rate minimum 12% maximum 36% पर रहनम का है processing fees शुरू होता है 3% minimum maximum 12% और GST 18% है ठीक है यहाँ पे देख लीजे काईज थोड़ा सा और नीचे चलेंगे यहाँ पे देख लीजे काईज अप्लिकेशन वालों ने यहाँ प के लिए apply कर देना ठीक है पांच मैंट के अंदर अंदर आपका approval भी आ जाता है इन्होंने आप एक्जांपल देके समझाया है कि भाई अगर आपको यह application 5000 का loan देता है तो 24% पर रहनम का interest rate लगेगा ठीक है interest लेगा आपसे 24% पर रहनम का 10 और 90 दिन के लिए मिलेगा interest इतना आएगा इतना processing fees लगेगा इतना जिस्टी लगेगा इतना आपको टोटल repayment करना है इतना आपका अर्मीना EMI आएगा आप थोड़ा सा और नीचे चलेंगे बहुत सारे तरीके का आपको यह application loan दे देता है ठीक है आपको choose करना है आपको कौन सा loan चीए emergency loan चीए medical loan चीए education loan travel loan wedding loan ठीक है vehicle loans ठीक है so guys यहाँ पर आप देख सकते हो बहुत सारे तरीके का आपको loan मिल जाएगा ठीक है यहाँ पर थोड़ा सा और नीचे चलेंगे तो यहाँ पर देख लीजिए guys यहाँ पर मैं आपको बता दूँ यहाँ इनका mail है कोई भी दिक्कत है इनके mail पर संपर कर स रहेगा नहीं क्योंकि NBFC registered application है काफी trusted बड़ा application है इसका बहुत जादा नाम है अभी मैं आपको इसका नाम बताऊंगा आपको पता लग जाएगा कौन सा application है तो contacts पर आपके call होगरे नहीं करेगा अगर आपका EMI bounce होगा एक भी तो लेकिन दोस्तों एक भी EMI late मत करिएगा नहीं तो आपका civil जरूर खराब कर देगा EMI अगर late करते हैं या फिर bounce करते हैं तो दोनों बाद सेम ही है अब मैं इसका आपको नाम बता देता हूँ साथ में अगर आपका civil score कम है civil score खराब है तो एक और loan application आपको मैं बता देता हूँ इसका नाम है fair money instant loan app ठीक है fair money instant loan app 3.2 की rating है 10 million प्लस इस अप्लिकेशन के डाउन्लोड से है इससे ही पता लगा ले ना इतने millions में इसके डाउन्लोड से है तो कितना अच्छा application होगा तब ही लोग इसके उपर trust किया है और इतना ज्यादा डाउन्लोड किया है यहां से नीचे उगरे पढ़ देना rating उगरे देख लेना देना अपलाई करना ओके देख लो 55554 ऐसे इसको rating अच्छा खासा मिला है मतलब कि अच्छा application है पूरा ट्रम्शन condition reviews rating पढ़ना देना अपलाई करना ओके आप गाईज मैं आपको बता देता हूं एक और loan application अगर आपको इससे loan मिल trueblence application आपको starting में cash loan ज्यादा offer करता है आपके बैंक एस्ट्रेटमेंट लेता है अगर आपके बैंक एस्ट्रेटमेंट नहीं है तो आप trueblence application का दूसरा loan ले सकते हो जिसको level of loan बोलते हैं level of loan starting में आपको 24,000 का मिलेगा लेकिन जैसे आप loan का repayment करते जाओगे आपका level बढ़ता जागा टोटल 11 level होते हैं जैसे आप ग्योरे level पे पहुंचते हो maximum एक लाग रुपाय तक का loan ले सकते हो सबसे च्छी बत अगर आपका धोड़ बहुत सब्सक्राप है थोड़ बहुत खराब है तो भी आपको इजिली loan दे देता है लेगिन हाँ बहुत जवत ज़्यादा खराब है तो loan नहीं देगा थोड़ा बहुत कम है थोड़ा बहुत खराब है लाइक 6 150 है 625 है तो आपको definitely loan दे देगा, ठीक है, तो link है मेरे इस वीडियो का description में, आप मेरे इस वीडियो का description के देगे link से true balance application डाउनलोड करके loan के लिए apply कर सकते हो, अगर आपको कहीं से भी loan नहीं मिल रहा है, तो सिर्फ अपने आधार काट pen cut selfie से आप easily तरीके से level of loan ले सकते हो, ठीक है, बागी गाई सोड़ा सा interest rate जादा है, ट्रोबिलेंस application का बढ़ गई जब कमेंटों में loan दे देता है, तो गई जहीत आज के इस वीडियो में चलिए मिलते हैं, किसी और next इस वीडियो में, तब तक के लिए जहीन बंदे मातरम भाई लोग